Welcome to Chauhan Academy. Current Affairs, Hindi, the 11th of November 2019. प्रशनेक पेजामिन नेतनियाहूने New Right Party के निफ्तली बैनेट को देश का नया मंत्री नियुक्त किया है. का, वित मंत्री खा, रक्षा मंत्री का, खेल मंत्री खा, महिला सुरक्षा मंत्री सही उत्तर देखे ख, रक्षा मंत्री खाल ही में इजरायल के प्रधान मंत्री बेजामिन नेतनियाहूने New Right Party के निफ्तली बैनेट को देश का नया रक्षा मंत्री नियुक्त किया है. नेतनियाहु की लिकुट पार्टी के अनुसार प्रधान मंतरी ने नफ्तली बैनेट से मुलाकात के बाद यह फैसला लिया की नियुक्ती पर कैबिनेट की अगली बैठक में मत्तान होगा प्रश्न दो निम्द में से किसने सोनिया गांधी, राहूल गांधी और प्रियंका गांधी की SPG सुरक्षा हटाने का फैसला किया है क सुप्रीम कोर्ट ख दिल्ली हाइ कोर्ट क केंद्र सरकार क रक्षा मंत्राले सही उप्तर देखे क केंद्र सरकार हाल ही में केंद्र सरकार ने सोनिया गांधी, राहूल गांधी और प्रियंका गांधी की SPG स्पेशल प्रोटेक्शन फोस सुरक्षा हटाने का फैसला किया है अब इन तीनों को CRPF की Z. जोर श्रेनी की सुरक्षा दी जाएगी अब से SPG सुरक्षा केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के पास ही रहेगी प्रश्न तीन 11 नवंबर को पुरे भारत में कौन सा राश्ट्रिय दिवस मनाया जाता है का राश्ट्रिय शिक्षा दिवस खा राश्ट्रिय महिला सुरक्षा दिवस क राश्ट्रिय विज्ञानम दिवस क राश्ट्रिय डाग दिवस सही उत्तर देखे क राश्ट्रिय शिक्षा दिवस 11 नवंबर को पुरे भारत में राश्ट्रिय शिक्षा दिवस मनाया जाता है यह दिवस भारत के पहले शिक्षा मंत्री एवं भारत रत्न से सम्मानित मौलाना अबूल कलामाजाद की याद में मनाया जाता है इस दिवस की शुरुआत 11 नवंबर 2008 से हुई थी प्रश्न चार खादी उत्पादों के लिए निर्यात सुविधा को बहतर करने के लिए केंद्र सरकार ने कौन सा कोड जारी किया है का, Homonized System Code खा, OTP Code का, JSM Code का, Increase Sale Code सही उत्तर देखे का, Homonized System Code खादी उत्पादों के लिए निर्यात सुविधा को बेहतर करने के लिए केंद्र सरकार ने Homonized System Code जारी किया है इससे पहले भारत में खादी के पास अलग से HS Code नहीं था प्रश्न पांच, बंगाल की खाडी में बने समुद्री चक्रवात का नाम बताए जिसने बांगलादेश में कहर बर पाया है का, बुल-बुल, ख, चक्रधर, क, चक्रामन, ख, बुलडगुल, सही उत्तर देखे का, बुलबुल, बंगाल की खाडी में बने समुद्री चक्रवात बुलबुल ने बांगलादेश में कहर बर पाया है बांगलादेश के विशाल तटिय इलाके के लाखों लोगों को सुरक्षित स्थानों पर शरण दी गई है और 5000 से अधिक शेल्टर तयार किये गए है प्रश्ण 6, हुन्डई वेन्यू की पीछे छोड़कर कौन सी एस यूवी भारत में सबसे ज्यादा बिखने वाली कॉंपेक्ट एस यूवी बन गई है का, महिद्रा स्कॉरिपियो खा, मारुती विटारा ब्रेजा का, मारुती आल्टो खा, रेनूल्ट डस्टा सही उत्तर देखे खा, मारुती विटारा ब्रेजा हुन्डई वेन्यू की पीछे छोड़कर हाल ही में मारुती विटारा ब्रेजा भारत में सबसे ज्यादा बिखने वाली कॉंपेक्ट एस यूवी बन गई है इस वर्ष अक्टूबर महीने में विटारा ब्रेजा की 10,227 यूनिट की बिक्री है जबकी हुन्ड़ई की वेन्यू की 8,556 यूनिट्स बिक्री है प्रश्न साथ हाल ही में किस देश में खुदाई के दौरान 15,000 वर्ष पुराने 14 मेमत के अफशेश मिले है का जापान, खा इराक, का मेक्सिको, खा वियतनाम, सही उत्तर देखे का मेक्सिको, हाल ही में मेक्सिको में खुदाई के दौरान 15,000 वर्ष पुराने 14 मेमत के अफशेश मिले है मेक्सिको के National Institute of Anthropology के मुताबिक 15,000 वर्ष पहले खुदे गए दो मानव निर्मित गड़ों में विशालकाए हाथियों के ये अफशेश मिले है प्रशनाथ भारतिय शूटर तेजस्विनी सावंथ हाल ही में उलम्पिक कोटा हासिल करने वाली भारत की कौन सी शूटर बन गई है का सातवी शूटर खा 10 वी शूटर का 12 वी शूटर खा 15 वी शूटर सही उत्तर देखे क बारवी शूटर भारत की तेजस्विनी सावंत हाल ही में 14 वी एशियाई चैंपियन्शिप में महिलाओ की 50 मीटर राइफल थरी पोजिशन्स परधा के फाइनल में पहुचकर उलम्पिक कोटा हासिल करने वाली भारत की बारवी शूटर बन गई है प्रश्न नौ शेक खलीफा बिन जायद अलनाहयान को हाल ही में दोबारा किस देश का राश्ट्रपती चुना गया है क जापान ख चीन क यूए ख अफ्रीका सही उत्तर देखे का, UAE शेक खलीफा बिन जायद अलनाहयान को हाल ही में दोबारा UAE का राश्ट्रपती चुना गया है उन्होंने नवंबर 2004 में UAE के दूसरे राश्ट्रपती के तौर पर कार्यभार संभाला था उनसे पहले उनके पिता कार्यरत थे प्रश्न 10 इनमे से कौनसे देश ने द्वितिय नो मनी फो टेरर सम्मेलन की मेजबानी करने की घोशना की का, पाकिस्तान ख, भारत का, जापान ख, अमेरिका सही उत्तर देखे खा, भारत भारत में हाल ही में द्वितिय, No Money for Terror, सम्मेलन की मेजबानी करने की घोशना की इस सम्मेलन में वाइसी मोधी, डीजी एनाय सहित पांच सदस्य प्रतिनिधित्व करेंगे